प्रेंट्स तो वल्कम बैक टू माई न्यू वीडियो फ्रेंट्स देखिए आज हम लोग आए हैं एक खेत पे और यहां पे एक बोर्वेल मसीन बोरिंग करने जा रही है तो चलिए आज आप लोगों को दिखाते हैं कि एक बोर्वेल मसीन बोरिंग कैसे करती है तो आप सबसे पहले भूमी पूजन किया जा रहा है, भूमी पूजन होने के बाद बोर्वेल मतिनी स्टार्ट होगी पूजन करते समय आ अच नारीयल दखा गया था तो पहले बोर्वेल मसीन से तोड़ा जा रहा है भिर उसके बाद जब नारीयल तूट जाएगा तो रहे कि पहले नीचे एक तूल बाक्स तूल रखे पिर उसको नारीयल को उस पह रहते हैं परसे प्रेशा से नारियल को तोड़ेंगे लिए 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 मसीनी स्टार्ट हो चुकी है और पहले यह जो आप लोहें कि बड़ी सी पाइप देख रहे हैं इसे लगाने के लिए एक ठोटा सा गंठा बना जा रहा है जब कठा हो जाएगा तो इसमें पाइप रखा जाएगा जिससे की अगल बगल की मिट्टी उसके अंदर ना किरे गजय के लिए करना जाएप देख बाहा है कर दो कर दो कर दो कर दो बाद कर दो. तो आप लोग देख सकते हैं लंगभग 6-7 बीट लगने एक बार नॉर्मल पानी आना शुरू हो गया है अभी को बहुत अच्छा पानी नहीं मिला लेकिन नॉर्मल ही पानी मिला है अच्छा पानी आना शुरू हो गया है अच्छा को यह है अच्छा अच्छा उचाब लत बारां करें लगना तो सब्सप्स प्रूरिंग करने के बाद यहां पर बीट खराब हो चुका है इसे फिर अब चेंज किया रहा है इसे पहले खोल रहे हैं खोलने के बाद फिर इसे चेंज करेंगे इसमें नया बीट लगाएंगे उसके बाद आगे का काम कुछ करेंगे प्रेंट लगभग 400 फिट के आसपास जाने पर काफी अच्छा पानी मिल चुका है अब लगता है हमें कि इसके आगे देखते हैं और कर देखने हैं जोगी मौसम बहुत गड़बड है और यह लोग करने के लिए तयार नहीं हो रहे हैं प्रेंट 400 फिट जाने के बाद इन लोगों ने मसीन बंद कर दिया क्योंकि मौसम गड़बड था अब इतने पर ही क्रेसिंग पाइप को डालने हैं इसके बाद क्रेसिंग पाइप डलने के बाद यह लोग चले जाएंगे क्योंकि मौसम बहुत गड़बड है अगर पानी बरस दिएगा तो गाड़ी यहां से निकल नहीं पाएगी इसलिए इतने पर ही मसीन को बंद करके क्रेसिंग पाइप डला जा रहा है एक क्रेसिंग पाइप 20 फिट की होती है तो लगभग दो क्रेसिंग पाइप चाहेगा अंदर फिर उसके बाद यह लोग चले जाएंगे झाल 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 तो आप चाल साथ बीडियो नहीं तक कल मिल जाएं फिर एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए-बाए